कुछ ही दिनों में बारिश आ जाएगी तो बारिश आए उससे पहले मैंगो की एक लास्ट रेसिपी हम बना देते हैं। तो आज हम बनाएँगे mango lassi और mango lassi की रेसिपी मैं प्रॉपर पूरी बताऊँगी, दही जमाने से लेकर lassi बनाने तक। तो चलो फटाफट से स्टार्ट करते हैं mango lassi बनाना। तो lassi बनाने से पहले हमें चाहिए दही। तो दही जमाने के लिए हमें ध्यान रखना होगा कि हम फुल फैट वाला मिल्क ले और उसको गर्म कर देना है और उसको रूम टेम्परेचर पे आने देना है। गुनगुना खाली गर्म हो ना उतना ही रखना है। और फिर उसके अंदर हम डालेंगे दही। दो चम्मच जितना दही डालने के बाद उसको हमें ब्लेंड करना है और उसको ढक कर चार पाँच घंटे के लिए हम रख देंगे। और ये देखो हमारा दही बिल्कुल रेडी है, एकदम मस्त स्मूथ दही। तो दही रेडी है, अब बनाएँगे lassi. तो एक बोल लेना है और उसके अंदर दो तीन कप जितना दही डालेंगे और फ्रेश क्रीम। फ्रेश क्रीम मैंने आधा कैन यूज़ किया है। अब lassi को स्वीट बनाने के लिए हम उसके अंदर डालेंगे कंडेंस मिल्क। और कंडेंस मिल्क भी मैंने अपने हिसाब से जितना मीठा पसंद हो उतना आप डाल सकते हो और उसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। और अब उसके अंदर mango pulp डालना है। mango pulp मैंने यहाँ पे एक कप जितना लिया है। mango pulp डालने के बाद उसको अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ पे हम ब्लेंडर या मिक्सचर का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि उससे lassi थोड़ी सी पतली हो जाएगी। यहाँ पे हमें थिक lassi चाहिए तो हम ऐसे ही विस्कर या रवई से उसको मिक्स कर लेंगे। अब मैंने उसमें दो बूंद जितना फूड कलर डाला है, yellow food colour. Yellow food colour से येलो कलर बहुत ही मस्त आएगा। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप उसको स्किप भी कर सकते हो। और अब उसमें लास्ट में डालेंगे हम मैंगो के कुछ छोटे छोटे पीसेस। और अब हमारी lassi रेडी है तो उसको एक ग्लास में सर्व कर देना है। और ऊपर से मैंने रखा है एक वनीला आइसक्रीम का स्कूप, क्योंकि आइसक्रीम और lassi का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। और ऊपर से फिर से मैंगो के पीसेस, और ये हमारी lassi बनके रेडी है। तो देखने में तो बहुत ही अच्छी है और पीने में तो बहुत ही टेस्टी थी। तो रुद्र ने तो पूरा ग्लास फिनिश कर दिया और बस मुझे तो एक ही चम्मच टेस्ट करने को मिला, लेकिन मुझे बहुत ही अच्छा लगा। एक बार तो आप घर पे ज़रूर ट्राई करना। अगर आपके घर पे मैंगो बचे हैं तो ये लास्ट रेसिपी आप बना दीजिए। ओके, तो वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। Okay, bye.